Hello students, welcome to Educatum online tutorial. आज हम लेफ्ट हैंड ट्रिक की मदद से Various Trigonometric ratios अलग-अलग एंगल्स के लिए फाइंड करना सीखेंगे। इसमें sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट के 0 से 90 तक की सभी वैल्यूज हम फाइंड करना सीखेंगे। इसके लिए हमें अपने लेफ्ट हैंड के पाम को लेना है। उसके थंब को हम रिप्रेजेंट करेंगे 90 डिग्री, इंडेक्स फिंगर को 60 डिग्री, मिडिल फिंगर को 45 डिग्री, रिंग फिंगर को 30 डिग्री और लिटिल फिंगर या पिंकी फिंगर को 0 डिग्री। 90 से 0 का जो डायरेक्शन है वो हमारा क्लॉकवाइज डायरेक्शन होगा। 0 से 90 का जो डायरेक्शन है वो हमारा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। साइन की वैल्यू हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में देखेंगे, जबकि कॉस की वैल्यू हम एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में देखेंगे। टेन की वैल्यू को फाइंड करने के लिए हम साइन और कॉस को डिवाइड कर देंगे। आइए हम अलग-अलग Trigonometric ratios को फाइंड करते हैं। सबसे पहले हम साइन 60 डिग्री की वैल्यू को फाइंड करके देखेंगे। सबसे पहले साइन 60 डिग्री की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम ये देखेंगे कि 60 डिग्री हमारे कौन से फिंगर को रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ 60 डिग्री जो है इंडेक्स फिंगर को रिप्रेजेंट कर रहा है। इंडेक्स फिंगर के ठीक नीचे कितने फिंगर्स हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हम देख लेंगे। इंडेक्स फिंगर के ठीक नीचे 3 फिंगर्स हैं। इससे हम साइन 60 की value root under three upon two लिखेंगे। जितने फिंगर हों उतने पे स्क्वायर रूट लगाना है। साइन 45 की वैल्यू, क्योंकि 45 के ठीक नीचे दो फिंगर्स हैं तो root under two upon two that is equal to one upon root two. Sine 30 की वैल्यू निकालने के लिए हम 30 के नीचे वाले फिंगर को देखेंगे और वहां पे सिर्फ एक फिंगर है, इसलिए root under one upon two that is equal to one upon two होगा। साइन 0 की वैल्यू निकालने के लिए 0 के नीचे एक भी फिंगर नहीं है, इसलिए root under zero upon two that is equal to 0। Sine 90 की वैल्यू निकालने के लिए 90 के ठीक नीचे 4 फिंगर्स हैं, इसलिए root under four upon two that is equal to two upon two that is equal to 1। आइए अब देखें कॉस के सभी एंगल्स की वैल्यू कैसे फाइंड की जाती है।
Cos zero degree की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम कॉस के, के लिए एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन देखेंगे। ज़ीरो डिग्री की अगर मुझे वैल्यू फाइंड करनी है तो मैं कितने फिंगर्स इसके ठीक ऊपर हैं ये मैं देखूँगा। तो इसके ऊपर चार फिंगर्स हैं, इसलिए cos zero is equal to root under four upon two, that is equal to two upon two, that is equal to one. उसी प्रकार कॉस थर्टी के लिए कॉस थर्टी के ऊपर थर्टी के ऊपर थ्री फिंगर्स है तो root under three upon two, that is root under three upon two is the answer of cos thirty degree. Now cos forty five के लिए इसके ऊपर दो फिंगर हैं, इसलिए root under two upon two, that is equal to one upon root two. Cos sixty के लिए सिक्सटी के ऊपर एक फिंगर है, इसलिए root under one upon two, that is equal to one upon two. Cos ninety की वैल्यू फाइंड करने के लिए नाइन्टी के ऊपर एक भी फिंगर नहीं है तो हम zero upon root under zero upon two लिखेंगे, that is equal to zero. आइए अब देखें टेन की वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे। टेन की वैल्यू फाइंड करने के लिए मैंने पहले ही बताया था कि साइन और कॉस को हम डिवाइड करेंगे, तो यहाँ टेन सिक्सटी की वैल्यू फाइंड करने के लिए साइन सिक्सटी और कॉस सिक्सटी को डिवाइड किया, जिससे कि साइन सिक्सटी की वैल्यू हमें root under three upon two पता है और कॉस सिक्सटी की वैल्यू वन अपॉन टू पता है। इन दोनों को डिवाइड करेंगे जिससे हमें रूट अंडर थ्री वैल्यू मिलेगा। इसी प्रकार दूसरे वैल्यूज़ को भी हम फाइंड कर सकते हैं। धन्यवाद।